हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ बादल और आप सबको फिर से स्वायत कर रहा हूँ इस टेविल टेक्टिप्स चनल में तो फ्रेंट्स हम कम्प्यूटर के बारे में थोड़ा बहुत नॉलिज गैन कर चुके हैं उसके साथ साथ हम मोबाइल के उपर भी जानकारिया में आपको दू पर इस टेक्नलोजी की डूनिया में रखते जावंगा ठीक है तो प्रिंस आज हम में क्यआ क्या टेक्नलोजी से अपडेट्स आया है और जालबने वाला है कितना बढ़ चुका है इस कोरोना के टाइम पेटल कदम साथ हमारा ओडिसा में 100 पार कर चुका है और बहुत सारे सेव में 95 से ज्यादा हो चुका है ठीक है तो उसको रिप्लेस करने के लिए हमारा इलक्ट्रोनिक बाइक्स लाइक स्कुटिस इलक्ट्रोनिक बाइक्स यह सब आ चुका है और जो इलन मस्क है वो क्या कर रहे है अभी हमारा इलक्ट्रोनिक कार को निकालने का प्रेस में है ठीक है तो फ्रेंट्स यह था हमारा पहला अपडेट की हमारा पेट्रोल और डिजल और कार को replace करने जा रहा है हमारा electronic bikes यह था हमारा technology का पहला updates जो कि बहुत ही powerful है क्योंकि petrol एक लीटर 100 रुपी शाता है एक लीटर में वो अगर 60 km जाता है तो हमारा जो electronic bike होता है वो 60 km जाने के लिए जस 5 से 10 रुपय खर्चा होता है electronic bike से तो यह बहुत ही जल्दी हमारे पू 2021 में हमारा mobile में एक एसा update आने वाला है जिसके द्वारा हम earthquake को पहले से जान सकते हैं ठीक हमारा mobile में अभी एसा sensors आड़ होने जा रहा है जो कि earthquake को पहले से ही वो आपको alert कर देगा कि अभी earthquake आ रहा है और earthquake के बाद जो भी moments होता है वो सब को control करने के लिए earthquake का जो sensor है वो सब्सक्रावानाओं को जान सकते हैं और हम precautions ले सकते हैं हम यह पकड़ के चलेंगे कि 2021 के बाद जो भी mobile आएगा उसमें तो हमारा earthquake alert इंबिल्ट इंस्टल होके आएगा तो अभी चलती हमारा नेक्स्ट अपडेट कियो हमारा नेक्स्ट अपडेट है कि बहुती जल्दी मतलब 2021 के डिसंबर तक हमारा इंडिया में 5G launch हो जाएगा वेशे तो 2020 में ही 5G को introduce करवाया गया था बट अभी तक इंडिया में 5G introduce नहीं हुआ है बहुत सारे 5G phones आ चुके हैं अगर आपको 5G phone लेना है तो आप market से ले सक हो क्योंकि इस डिसंबर तक आप 5G network को यूज करने लाइक हो जाए क्योंकि हमारा इंडिया में बहुती जल्दी 5G introduce होने वाला है ठीकि वेसे तो एक दो महीना एधर उदर हो सकता है बट यह हम मान के चलेंगे कि इस डिसंबर की तक हमको 5G का जो network हो मिल जाएगा अगर 5G ह सबको हम connect कर सकते हैं में जो वोला electronic bikes उसे भी हम अपने mobile से कंट्रोल करेंगे घर से निकलेंगे एक की दबाए तो गाड़ी स्टार्ट हो गया तो यह सब होने वाला है हमारा 5G support के साथ चलते हमारा next update के आप सब कभी ना कभी Google Assistant यूज किये होंगे यह जो सर्विस हैं हर एक फोन में होता है Google Assistant में हम जो भी डाउट है हम जो भी पूछते हैं उसका अंसर देता है एक artificial intelligence है बट यह अभी इतना ज्यादा काम नहीं कर रहा है तो अभी 2021 के end गूगल नहीं कि हमारा जो Google Assistant है उनको वो update करेंगे ठीक है और update में क्या लेके आएंगे वो क्या करेगा हमारा face के साथ सथ voice को mix up करके एक recognition करके हमारा हम जो भी बोलेंगे वो करेगा मतलब अभी क्या करता है हम बोलते हैं कि यह application खोल दो call to this one call to this one message to this one यह सब हम बोलते हैं बट अभी जो updated person आएगा उसमें क्या हो सकता है अगर आप बोलोगे कि अभी Google Play में जाके यह वाला application बोलोड कर लेगा आप बोलोगे कि इस नंबर को यह बाला message भेज़ता हो तू ओटमेटिकली भेज़ते हैं ठीक है तो यह सब काम करने वाला है हमारा Google Assistant अभी Google Assistant में थोड़ा बहुत improve होने वाला है और उसके साथ साथ आपको बहुत सारा चीज सीखने के लिए मिलेगा जब से पहले आपके पास notification जाएगा तो अब चलते हैं हमारा next update कि हमारा WhatsApp में हम क्या करते हैं emojis भेजते हैं और WhatsApp का जो हम चार्टिंग करते हैं वो end to end encryption होता है मतलब उसमें third party कोई भी involved नहीं हो सकता हमारा जो messaging कोई भी नहीं पढ़ सकता बट अभी क्या होने वाला है 2021 के बात जो भी mobile provider से या जो network provider से वो सब क्या करने वाला है जो mobile का SMS होता है जो हम नर्माली message करते हैं ठीक है उसमें भी end to end encryption होने वाला है उसमें भी बहुत सारे emojis add होने वाला है क्योंकि अभी हम इतने सारा emoji उसमें नहीं भेज सकते हैं ठीक है तो अभी क्या होने वाला है हमारे जो end to end encryption होगा उसके साथ साथ हम emoji भी शेंट कर सकते हैं ठीक है तो यह था एक जबर्देस्ट अपडेट आप इसे ट्राइब कर सकते हो यह बहुत ही जल्दी आने वाला है अब चलते हैं नेक्ट अपडेट की और अगर आप इंडिया में हो तो कभी ना कभी स्वीगी जोमाटो यह वाला सब अप्लिकेशन स आप कभी ना कभी ओडर किया होगी खाना वगेरा नहीं तो आप आमजन या फ्लिपकार्ट में भी आप बहुत सारे प्रोड़क्ट को अनलाइन पर्सेंस किये होंगे ठीक है तो वह क्या होता है कोरेल के साथ आता है बट अभी 2021 में वह क्या करने वाले हैं ड्रॉन डेलिव हो सकता है बट मुझे नहीं लगता है इतना सक्सेस्फुल होगा अगर ड्रॉन आएगा आपको डेलिवर देगा और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि ड्रॉन को पकटके अपने पास रख लेते हैं तो आप सोच सेकते हो क्या हो सकता है क्योंकि एक ड्रॉन में अगर हम यह हम 200 रुपे का खाना अडर करेंगे उसके साथ 2 लाग का ड्रॉन रख लेंगे तो मुझे नहीं लगता कि यह इतने जल्दी इतने सक्सेसिफुली इंप्लिमेंट हो सकता है हमारी यह बट यह अभी कहीं ना कहीं सुरू हो चुका है शुगी ने एक कंपनी के सथ टाइप कर चुका है खाना डेलिवेरी को ड्रॉन के मध्यम से करने के लिए तो देख जेंगे क्या होता है टेखनोलोजी अपडेट के और एक एपिसोड में हम नेक्स्ट अपडेट के बारे में जानेंगे तो मैं एसे बहुत सारे सीरीज लेके आओंगा जैसे की मोबाइल का अप्लि तो फ्रिंट्स आज के लिए बस इतना है जलता हो फ्रिंट्स बाइवाई टेकर और लव्यो ओर